सभी लोगों को नमस्कार मेरा नाम स्रीराम डाल्टन है और मैं जारखंट का रहने वाला हूँ और 2002 से यहां मुंबई में फिल्मों को फिल्मों में मैं काम करता रहा और कुछ फिल्में बनाई है मैंने कुछ फिल्में बनाई है अभी और कुछ नए काम करने जा रहा हूं यह महां आपने ठीक कहा मेरा नाम स्रीराम कुमार है लेकिन मुंबई ने मुझे यह नाम दिया है इन फैक्ट मिस्टर रशोक महता जो मेरे गुरू जी रहे हैं उन्होंने उनका दिया हुआ नाम है यह तो इसके साथ एक सुन्दर एक वाक्या है मैं उनको असिस्ट करता था और मेरे कलिक्स उनके देखा देखी मुझे चाचु मुझे मिस्टर रशोक में था मुझे रामलाल के नाम से पुकारते थे शेट पर रामलाल यह लेकर के आओ रामलाल वो लेकर के आओ मैं भागता रहता था अपने साथी जीतेंदर के साथ तो मुझे मैं देखता है मुझे बाकी टीम मेंबर से मुझे रामलाल रामलाल पुकारना शुरू कर दिये थें तो मैंने एक दिन मैं थोड़ा परिशान था मैंने चाचु को बोला कि चाचु मेरा नाम यह लोग सब रामलाल बुला रहा है तो उन्हेंने बोला कि कितना शुरू नाम है क्या प्रावलम है चाचु पर मेरा नाम यह है रही है स्री रामलाल रामलाल कितना बड़ी है मेरा चाचु मेरा नाम स्री राम है और स्री राम के साथ कुमार कैसल है तो टाइगर आदमी है और सिर्राम के साथ कुमार तो फिर बैठ करके उन्होंने कैसे बता क्या रखना चाहता है तो कई तरह की बाते होई उसमें एक बात निकलके आया है कि मैं डाल्टेंज करहने वाला हूं तो वहां से डाल्टन है जो डाल्टन स्रीराम डाल्टन ऐसा एक कॉंबिनेशन सर ने सु जो एक समस्या थे कि आप कहां के रहने वाले हैं तो जार्खंड के जार्खंड में कहां डाल्टेंज कहां है तो मैंने वह चैप्टर ही क्लोज कर दिया कि सिर्राम डाल्टन डूंडते रो भाई वह डाल्टन क्या है और डाल्टन गंज क्या है और डाल्टन गंज कहां है त कृचिन थी ऐस आपके तर्च पी अपर जाए इसके बॉंबब्य बॉंबबै जैसे जारकंड में में मेरा 10-12 का पढ़ाई हुआ उसके बाद जब मैं निकला तो बिसिकली एक लाइफ के फेज से मैं गुजर रहा था जहां पे बच्चों के दिमाग में एक सवाल होता है कि क्या कर रहा है लाइफ में आगे क्या करना है तो इन सवालों से मैं भी जूज रहा था लेकिन मेरे पिताजी का जो पक्ष है कालात्मक जो पक्ष है उसको मेरे पिताजी ने जाना समझा और मुझे दरसल गाइड किया कि मैं अपने इस पार्ट पे काम करूं और मुझे बेचू लेकर के आया और वहां पे मैंने फाइन आट्स जॉइन किया तो फाइन आट्स जॉइन किया तो पेंटि अप्लाइड आट में करने के दोरान वह बिशिकली अड़र्टाइजिंग और चीजों को डिजाइन करना और मार्केटिंग करना उस लिहाज से चीजों को सोचना तो हमारा specialization था, तो काम तो उस पर कर रहा था, काम उस पर कर रहा था और इस बीच photography की लगी मुझे, क्योंकि commercial art में आ करके painting और sculpture से थोड़ी दूरी बनी मेरी, दूरी बनी तो एक छटपढ़ाट भी रहा कि अरे यार कहीं है, ये advertising और इन सब photography एक ऐसा medium था, जहां पर एक satisfaction में ढूंडता था, अपने frame में, composition में, graphic composition में, colors में तो अब वही लगता था कि चीजें जो अब लेबल है उसको recreate करने क्या ज़रूरत है, जो है उसको catch करने की ज़रूरत है दुनिया में इत्ती चीजें उपलब्ध हैं, उसमें से best हम अपन क्या compose कर सकते हैं, best टुकड़ा क्या काट के निकाल सकते हैं तो वो एक practice हमारी रही और ये practice जो है, ये भूक है जो बहुत आगे की तरफ ले करके गया शुरू में तो जो भी photography हम करते थे, उसका exhibitions वगर किया करते थे, तो art galleries वगर में हम exhibitions वगर किया करते थे तो उसमें बहुत सारे critics, art lover और journalist वगरा सब लोग उसमें अपनी बात रखते थे, लोग वो पसंद आता था लेकिन वो भूक और बढ़ती ही गई, वो एक single frame click करने से बात आगे वो जो एक भूक बढ़ी वो एक ही जगह पे एक frame में कई सारा click करना कि इस तरह का एक habit बना, कहीं कुछ देखने में अच्छा लगता है, लगता है उसका पूरा movement अच्छा है, पूरा motion उसका अच्छा है तो उस motion को खड़े-खड़े हमारे पहले एक reel में 24-36 click हम कर सकते थे तो खड़े-खड़े ही हम सब click कर दिया करते थे तो वह एक natural tendency और natural requirement बनी कि नहीं, अभी motion और movement है जो खुद को पसंद आ रहा है तब यह दिमाग में आया कि मतलब अपने को motion camera चाहिए और movement अपने को दरसल capture करना चाहिए और फिर दिमाग गया कि नहीं, फिल्म, वो दरसल फिल्म खीच रहा है तो वहाँ से मुंबई आया और मुंबई आया तो उस दौरान मिस्टर अशोक महता की फिल्म हम लोगों ने देख रखी थी दो फिल्म में बहुत, एक तो bandit queen देखी थी, दूसरी फिल्म मोख्ष तो bandit queen content के लिहाज से और storytelling के लिहाज से बहुत powerful कहानी लगी थी तो उसमें मैंने देखा कि इतना beautiful film तो शेकर कपूर को तो देखा ही लेकिं अशोक महता को भी देखा और फिर जब दूबारा दूसरी फिल्म देखने का मौका मिला मोख्ष का तो मोख्ष फोटोग्राफी बहुत अच्छी थी और realize कि अच्छा दोनों एक ही camera man ने काम किया है तो मुझे लगा कि अच्छा मुझे इनसे learn करना है और फिर एक target लेकर के मुंबई आया है कि मिस्टर अशोक महता से मिलना है उनसे learn करना है और उनसे काम सीखना है फोटोग्राफी सीखनी है और आ गया मुंबई उनके पीछे लग गया फिर उनके साथ मैंने आठ फिल्मे की वो एक लंबी कहानी है उनको चेज करना हो उन तक पहुँचना लेकिन मुझे मौका मिला तो फिर उनके साथ आठ फिल्मे की सुभास कई की फिल्म किसना से शुरू किया था बीच में नो इंट्री का भी कुछ स्टेडियूल किया गॉड तुसी ग्रेट हो फैमली मैरेडियन एक फिल्म की जो अभी तक रिलिजनी हुई है बेवफा एक फिल्म आई थी उसके कुछ सीन्स हम लोग ने की तो कई फिल्में हम लोग ने की और आपने पूछा की फिल्ट करनी है तो मतलब दूसरों के लिए कैमरा करना है और उनका उनकी कहानियों को मूर्त रूप देना है लेकिन एक दिन अशोक महता ने चाचु ने मुझे बोला कि तुम तुम अपनी कहानिया को हो तो यह बात मेरी समझ में ने आई कि अपनी कहानिया को मतलब क्या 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 क कि नहीं तू डिरेक्शन कर और अपनी फिल्म बना तो मतलब मैं तो हिल गया इस बात से कि कहां इतना लंबा इस्ट्रगल करके इतना लंबा पेसेंस रखा लॉर्ण किया सीखा अब जब टाइम आया है कि है हाओ अजय जनम टोग्राफर काम करूँ और पैसे कमाऊ तो यह कह रहा है कि डिरेक्शं करो तो यह बोला चाच्चो अभी तो मैं अपनी फिल्म करना चाहता हूं मतलब स्रॉप्टोगरफी करना चाहता हूं फोड़ा पैसे कमाऊंगा कितना श्ट्रगल करूंगा तो उन्ह नहीं सोचा था, अच्छा, चाचु जब मेरे लिए कावरा कर दे गए, तो मैं वाकई अपनी कहानी क्यों रखा हूँ। तो फिर मैंने ब्रेक लिया और मैंने अपने जीवन में क्या चीजे हैं, क्या कहानिया हैं, वो सब देखना शुरू किया, तो मैंने रिलाइज किया कि नहीं मेरे पास कहानिया हैं और अच्छी कहानिया हैं, तो फिर मैंने अपनी कहानी कहने शुरू कर दी। तो आज बहरूपिया यह फिल्म बनाने के पीछे जो एक सबसे बड़ा कारण बना है वो यही बना है कि जैसे भी हम लोग कि हमारा बच्पन जो बीता है मतलब हमारे आँख के सामने रेडियू आया हमारे आँख के सामने बाइस्कोप मुहले में बाइस्कोप उगर आया करता था तो हमारे लिए इंटर्टेन्मेंट तो ही था बाद में टेलिवीजन हमारे आंके सामने आया फिर कई तरह के सीरियल फिल्म में वगरा लेकिन हमारा एक दौर गुजरा है जब कॉलनी में बहरूपी आया करते थे और बहरूपी आयते थे तो सारे बच्चे उसके पीछे जो घूमते भागते सब दिखंड और हनुमान बन करके आ जाता कभी बाग चीटा इस तरह का तो हम लोग सब बचे लिए मतलब इंतजार होता था मतलब बच्चे तो बच्चे पूरे सब के पेरेंट्स और रटरह के लोग है जो मतलब आते तो एसा थोड़ी था हिए पपेट थे हौँ तो वो सबको इंगेज कर देते थे इन्वाल्व कर देते थे तो वो हमारे लिए बहुत बड़ा इंटर्टेन्मेंट था और बाद में वो जब बनारस आया है और फिर मुंबई आया है तो फिर धीरे धीरे वो चीजे तो मतलब दीखने ही बंध हो गई तो मतलब हमारा बच्पन तो ऐसे ही भी था बहरूपिया को देखते वो हमारे लिए मनोरंजन का साधन मतलब एक बड़ा इंपोर्टेन्ट फैक्टर था बहुत बड़ी हैपनी हुआ करती थे लेकिन बाद में धीरे धीरे हम लोग ने रिलाइज किया कि अब वो दिखते नही हैं दिखते नहीं हैं तो क्या है और बहरूपिया इतने कलरफुल और इतनी चीजें इतने कारेक्टर किरदार वगर निभाते हुए तो दिमाग में बैठते तो थे उससे फिल्म के किरदार की तरह हुआ हमारे जीवन का हिस्सा था पिर बाद में जब लगा कि बहरूपिया और है कहां अगर उस पर काम कर रहा है तो जानना तो पढ़ेगा कि आज के स्थिति की आ है तो हमने i7 तो कहीं मिल नहीं रहे हैं कहीं नहीं मिल रहर है फिर ऐसे ढूंडते ढूंडते फिर रास्थान में और बहुत कुछ जगों पे बहुत इक्के दुखे लोग दिखे उनसे जब मिलना हुआ बाचित हुई तो समझ मैं कि बहुत बुरी सिति में हैं बहुत भैंकर गरीवी में मतलब वो पारंपरिक जो कोई कदुका परिवार ही है जो उस पारंपरिक ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म को अपने मतलब गरीवी होने के बावजूद अपने कंधों पे उसको ड्हो रहे हैं और वो दीख रहा है कि मतलब वो इंटर्टेन्मेंट के जो दूसरे मीडियम है और उस पे जो कला का जो दूसरा माध्यम सोसाइटी में इन्वाल्व हुआ तो उसने ओरिजिनल बहुत सारे आर्ट फॉर्म को उसने मार दिया और मार दिया तो ये स्कला से जुड़े हुए जो कई परिवार थे और वो सब उनको अपना पेसा बदलना पड़ा बहुत कम लोग हैं ऐसे जो इस पे अभी भी सर्वाइव कर रहे हैं लेकिन बड़ी मु तो इस थॉर्ट ने हम लोगों को बल दिया इस पर फिल्म बनाई जाए इस पर काम किया जाए और दूसरा एक महत्पूर्ण बात है कि एक ट्राइब है अगर एक कला का मरना मतलब उस कला पे निर्भर वो पूरग पूरा समुदाय का मरना होता है तो डाइंग आठ आप कहा सकते हैं कि बहरूपय कला एक डाइंग आठ है एक ऐसा नोमेट ट्राइब है जो विलुथ हो रहा है इस कला के साथ तो इस थॉर्ट ने इस फिल्म पे इस आइडिया पे काम करने के लिए प्रुसाहित किया और हम लोगों ने जो समय हम दे सकते थ आमने किया और लोगो फिल्म पसंद है तो बात करते हैं कि मैं स्प्रींग थंडर इस प्रिंग थंडर इस प्रिंग थंडर फिल्म का नाम पहले यूरेनियम था तो कहानी जब लिखी थी तो यूरेनियम के नाम से ही कहानी लिखी थी और फिल्म को फिल्म करने के दौरान मेरे एक दोस्त जोजफ लोना उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि राम इसका नाम स्प्रिंग थंडर रखे क्या तो Spring Thunder नाम तो sound अच्छा कर रहा था मैंने पूछा क्या हुआ इसका मतलब तो Spring Thunder क्यों तो उन्होंने बोला पढ़ो तो मैंने पढ़ा study की तो realize कि Spring Thunder दरसल 1976 का एक किसान विद्रोह था उसको international media ने Spring Thunder का नाम दिया था तो मेरी कहानी में मेरे किरदार जो थे वहाँ एक विद्रोह का एंगल तो था तो मैंने realize कि अच्छा ये वहाँ से जोजफ है जो मेरी कहानी को इस बात को जोड़ के देख रहा है तो ये ठीक है तो Spring Thunder नाम रखा इसका और फिल्म तो नाम के पीछे तो ये ये स्टूरी है और ये है हमारे जारखंड के माइन्स और मिनरल्स की कहानी माइन्स और मिनरल्स के नाम पे जो जंगल और जो हमारे पर्यावरण का दोहन हो रहा है तो ये वहां से उपजी होई कहानी है ये जो अजब तो नाम के साथ अजब आर जावर जाए जोगवा धरकड में जूरी नीम हैं उस तक में काणियों कि आपको यूरी नीम है फाइन से जो रहा है उपका इड्याद की अर तो का फिलोगों को अज़द कीया जाता है सब्सक्राइब करें लोगों के लिए ये माइन्स और मिनरल्स की कहानी होगी या जहारखंड को आम तोर पर क्या है मैं देखता हूं कि देश दुनिया भर में लोग जहारखंड को माइन्स और मिनरल्स के बतौर उसे स्टेट के बतौर देखते हैं लेकिन हमारा नजरिया कुछ अलग रहा है हम वहां के बच्चे रहे हैं हमारा जन्म हुआ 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 हम कैसा समय बीता हमारा बच्पन में जब भी कुछ अच्छा लगता तो कैनवस उठा करके जंगल करती है हमारे लिए तो जीवन है लेकिन माइन्स और मिनरल्स का जो एंगल है वो जब बाहर वहां से निकल के आए जब येचिव में पढ़ाई शुरू की वहां से मुंबई आए तो समझ में आए कि अच्छा यहां के लोग जारखन को इस तरह से देखते हैं कि अरे खनी संप श्याँल है तो तो उसका एक्स्राक्षिन का भी मामला बनता है और फिर वह मामला बनता है तो फिर वह नकसल्वाद पे लोग बात करते हैं कि अचछा जहारखन के लुग-धिया यासा है आए तो यह सब मामला मतलब यह प्रस्पेक्टिब मैंने लोग का देखा वो इक तो मुंबई की ही एक मेरी घटना थी, बहुत शूरू-शुरू में मुंबई आया था, रात में एक बार एक producer जो हमारे हाँ रहकर की ही वो कुछ-कुछ मतलब मिलना जुलन और कयी तरह की काम होकर वो, कर रहा थे, तो उनके साथ एक बार, और लेट नाइट उनको बाहर हम लोग छोड़ने निकले तो पुलिस वालों के एक सम्मूने हम लोगों को रोक लिया और कई तरह की बाचीत, मतलब बहुत रूड होकर के बाचीतों कर रहा थे, पूछा कहां के रहने वाले हो, तो मैंने बोला जारखंड, जारखंड बोला त इसलिए ये टीवर है, तो मतलब ये क्या बाच हुए, जारखंड के लोग है, तो ये टीवर है का क्या मामला तो ये सब चीज़े हैं दिमाग में बैठती जाती रहिया, के अच्छा, जारखंड को लोग इस तरह से लोग देखते हैं, वो image क्या है, क्यों है, इस बात को closely चीजों को देखने का और फिर महानगर से detach हो करके अपने गाउं शहर को देखने का महानगर के लोगों की नजरों से तो समझ में आये कि अच्छा चीजों को लोग क्यों इस तरह से देख रहा हैं अब मामला यही है कि आपके घर को आपका आंगन है आपकी प्रापर्टी है उस प्रापर्टी में अगर कुछ बहुमुल्य चीज अगर निकल आता है तो आप अपना घर तहस नहस तो नहीं कर देंगे आपके लिए तो आपका घर हुआ ना तो वो ठीक वैसे ही वो जारखंड को एक प्रागर्तिक अस्थल के बतार देखा जाना चाहिए अगर वो जंगल और जर्नों से और वनस्पतियों से वो परिपूर्ण है तो फिर उसको उस नजरी से देखा जाना चाहिए कि आप जारखंड को जिस तरह से देखते हैं जारखंड एक्चुली क्या है जारखंड की अपनी कहानिया क्या है अपना दुख तकलीफ हमारा अच्छा बूरा क्या है वो हम बताएंगे तो यह कहानी एक जरूरी काम की तरह किया गया कितना किजी रहता है कि प्रमठाइ थंदर आपने कहा अपने देखी उफार चलेगी लेकिन इसना इसी नहीं होता कि अपने कैसे जैसा भी सुनाए कि आप आप जेल पे गए थाले कुन जीजूर सुर्टी आए कि आप जेल में भी गए कुछ लोग तो कह रहे हैं तुम क्या गुंटा गर्दी करो क्या बना रहे हो कुछ लेता लोगा आगए कुछ मिली जोड़ा कुछ हो गया तुछ पात ही आपने कहा और बाच की जिए दिए उसके पीछे स्प्रिंग थंडर बनाने में बहुत स्ट्रगल रहा है अभी क्या है फिल्म को लेकर के पहले तो मैं उस कहानी को लेकर यहां मुंबई में लोग के बीच घूम रहा था तो आम तोर पए यहां पर रिलाईज करता है कि आप अपनी कहानी रखें तो उस आइडिया पे लोग अपने अपने आइडिया जो घुसा देते हैं कि अच्छा ऐसा नहीं इस तरह से सोचो ऐसा सोचो यह करो वो करो और इतनी बाते इतने इतने प्रोसेस में आपको उल्या देते हैं कि मतलब आपका जो ऑरिजनल आइडिया है वो मतलब हतोसाहित हो जाएगा उद्धम तूर देगा फिर मैंने रिलाइज किया कि नहीं ऐसे नहीं अगर मुझे अपनी कहानी कहानी है एक औरिजनल कहानी कहानी है तो यह बजार तो आपको औरिजनल कहानी नहीं कहने देगा तो मेरे पास कुछ पैसे थे, मुठी बर थोड़े पैसे थे उन पैसों के साथ और बस्वारा टीम के साथ मैं जारखन निकल गया वहाँ जाकर के लोकल में कई लोगों को ट्रेंड किया, तयार किया और 40-45 लोग का एक टीम बनाया और वहाँ पे हम लोगोंने काम शुरू किया काम के लिए हमारे पास 5D कैमरा, गोप्रो और एक जूम माइक तो इतनी ही सहुलियत थी हमारे पास एडिट के लिए एक आई-मैक मेरे पास था तो एक बेसिक चीज़े मेरे पास थी तो हम लोगोंने काम शुरू किया काम शुरू किया तो लोगों को समझ में नहीं आता लोगों के मिजाज में तो लोगोंने जो भी टेलवीजन पे और बाकी इन्फॉर्मेशन से कि क्या खेल खेल रहा है हम लोग लेकिन इस बीच क्या हुआ कि इस बीच नेशनल अवाड का एनाउंस्मेंट हुआ तो लोगोंने सिर्यसल लेना शुरू किया और पैसे भी खतम हो गया थे तो उस दौरान हम लोग हर एक सीन के लिए एक-एक सीन के लिए हम लोग पूरे शहर में घूम जाते थे हमारी टीम घूम जाती थी यह चाहिए फर्नीशर चाहिए या कुछ ज़रूरी समान चाहिए इस तरह का लुक चाहिए इस तरह का बंगला चाहिए या जो भी चीज़े हम लोगों चाहिए गाडिया चाहिए तो बहुत तरह की लोग थे जो मदद करते थे और इन सब चीजों में आप कहानी से जुड़े हुए हैं आप परियवरन की बात कर रहे हैं जंगल पहाड़ बचाने की बात कर रहे हैं जर्णों को बचाने की बात कर रहा हैं तो काम करने के करम में हम इन सब विस्यों पे हम लोग बहुत सक्रियता के साथ आक्टिब भी रहते हैं सुसाइटी में इन सवालों के साथ मजबूती से खड़े होते हैं तो इस तरह के स्थितियों में लोग जो आलरीडी जो हाँ पॉलिटिसियन या और तमान तरह के संगठन थे वो लोग को समझ में नहीं आता था कि यह इतना सिंसेरली यह लोग कौन है या क्यों इन विस्यों पे यहां आकर के जहार खड़ने में बात कर रहा हैं तो हम किसी दल के हैं क्या कि कोई पॉलिटिकल विंग है क्या हमारा तो बहुत तरह का कन्फूजन भी होता है और इस चक्कर में कई बार आमना सामना मतलब पुलिस परसासन से ले करके कई बार थाना कोट का शहरी कई चीजे हुई हमारे टीम को उठा के जेल में भी डाला ग मूफ कर रहे हैं कि यह दो इसके कारण है मेरे फिल्मों के विजुल्स अगर लोगों को अच्छे और अपीलिंग लग रहे हैं तो इसका क्रेडिट तो मैं ऐसे देखता हूं कि एक तो मेरा जो बैक्राउंड है आर्टिस्ट का मैं पिंटर और स्कॉल्प्टर रहा हूं फाइन आट्स का बैक्राउंड रहा है तो मेरे विजुल सेंस में वो ग्राफिक डिजाइनिंग और ग्राफिक सेंस कॉंपोजिशन कलर इन चीजों की एक समझ है इसकी अलावे जो मेरे गुरुजी रहा है मिस्टर अ अशुक मेहता लिजर्ण सिनमाटोग्राफर ऑफ इंडिया तो उनके साथ मैंने काम सीखा है उनसे ट्रेनिंग लिए है उनके साथ मैंने आर्ट फिल्में की है राजकुमार संतुसी सुवास कई वेपुल अमरितलाल साह रूमी जाफरी अनिस बजमी तो इस तरह के इन में ट्रेम wilderness medium medium में जो इंडिया का one of best production रहा है उस टीम के साथ मैंने काम किया है तो तो डिसिप्लीन काम को execute करने का अगर आपका ज कोई visual sense बनता है उसको execute करना है तो exercise करने का discipline क्या होना चाहिए वह मैंने आशुक मेताश तीखा तो यह है मतलब मेरी फिल्मों का कारण अब अगर लोग को विज्वलिय अगर ठीक लगती है अलाकि मैं अपनी फल्मों का कैमरा खुद नहीं करता है लेकिन मेरे साथ जो लोग वी जुड़ होते हैं मुझे ये पता होता है कि कैसे suit करना है कहां suit करना है तो मेरे साथ अगर हमेशीमे लोग भी हो तो मतलब मुझसे insecurity किसी को नहीं होगी बलकि मुझसे support ही होगा कि हाँ भई बहतर करना है तो कैसे और बहुत चीज़ों पर निर्भर नहीं करता और जो फिल्म और फ्रेम और मेरी कहानी की रिक्वार्मेंट होते हैं उसे मैं समझाता नहीं करता है अगर अगर कहानी का लोकेशन यहाँ है दूसरा लोकेशन अगर एगर तीन चार दिन बजाना आठ भीताना और मुझे वह सीन चाहिए तो मैं पता है कि वह चेहिए तभी वह फिल्म की तरह लेगा तभी वह फिल्म खुबसूरत लेएगे तो समझाँ नहीं करते हमारे फिल्म स्प्रिंग थंडर का जो गीत है वो इसको कंपोज किया है दे लिजरंड रॉक स्टार इंडियान लिजरंड रॉक स्टार लेजली लुइस ने और मेघा से राम डाल्टन ऋसगीत को गाया है और इस गीत के बोल है लिखा है गीत को मेरे मित्र प्रमोट कुमार सिंग उर्फ परिंदा तो परिंदा का लिखा हुआ गीत है तो एक शब्दों की ताकत है उसमें और दूसरा यह है कि कंपोज बहुत बढ़िया हुआ है और तीसरी बात यह है कि मेघा ने गाया बहुत दमदार है मेघा पहले मैं बता दू कि मेघा इस फिल्म की वन अब प्रडूसर है और मेघा मेंली प्लेबैक सिंगर है और जहारखंड की वह ऐसी सिंगर है जिसने पूरे देश भर में दुनिया भर में जहारखंड के ट्राइबल लैंग्विज को अपने गीतों के माध्यम से जंजन तक पहुचाया है और उसमें भी मेघा की खास्यति है कि वह गांधी गीतों को ले करके इस पे पूरे देश वहर में वह अपने छेत्रिय भासा में तो यह मेघा की पहचान है तो मेघा जहां पे जहारembके छेत्रिय भासाओं अपने गीतों के माध्यम से देश-दुनिया में परचारित करती है वहीं पे वो बॉलिवूड की एक मजबूत और श्रसकत आवाज है और इंटर्टेन्मेंट इंडस्ट्री में भी उसने बहुत बहुत एक से एक गाना परफॉर्म किया है को कि सेब के फिल्म दाट गॉली नेलो बूट और अनवर फिल्म का गीत रहा है तो बहुत इसके अलावे मिथुन शर्मा के साथ मिथुन का पहला एक हिट मुजिक वीडियो रहा है तुही मेरे रब की तरह है तो वह पहला गीत जो है उसको भी मेघा ने साथ में गाया है और मेघा को आप लोगों ने सुना होगा बहुत पॉपलर गीत है अजय दयोगन की फिल्म है शिवाए उसका गीत है बोलो हर हर उसमें अगोर मंत्र महादेव सिव तांडो सुरूत का कुछ अंस मेघा ने गाया है जो बहुत बहुत हिट रहा है मतलब करीब 20-40 करोड़ लोगों ने उसका वीवर सिप है तो मेघा की पहचान मतलब मेघा किसी पहचान के भी मोहताज नहीं है मैं अभी मैं देख रहा हूं कि पिछले कुछ सालों से मुंबई बॉलिवूड की फिल्में जो है वो लगातार देश भर में वो लोग एक विवाद का विश्य बना हुआ है यहां की फिल्में और मतलब कंटेंट कंटेंट यहां का अभी लोग को औरिजिनल कंटेंट चाहिए और और औरिजिनल कंटेंट के साथ हमारे जैसे लोग मैदान में हैं और कुछ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि मैं फिल्म करूं कुछ अपने तरह के जो मेरा फिल्म का मेरा जो नजरिया है जिस तरह की कहानिया मैं कहता हूं तो वो कहानी लोग पसंद कर रहा है और कई लोग चाहते हैं कि मैं किश नई फिल्म करूं तो अभी कुछ परजेक्ट लोग könश लोग लोग के बीच है कुछ लोगोंने इंटरेस्ट लिया है कई लोग कि चाहते हैं कि काम किया जाए। तो मैं तैयार हूं कुछ अच्छी कहाणिया लाने के लिए कुछ अच्छी कहानिया कुछ अच्छे किरदार अच्छे विजूल्स अच्छे म्यूजिक कुछ नई चीज themes तो हैं तीन फिल्मे हैं हमारी pipeline में हैं एक एक करके बारी-बारी से सब आयेगा इसके लावे एक फिल्म मैंने भी पिछले कुछ दिन पहले की है वो फिल्म भी आने वाली है फिल्म का जब promotion और release पर होगी तब उसके बारे में जिकर करेंगे तो ये है, एक फिल्म आने वाली है मेरी और तीन फिल्म है अभी उस फिल्म का नाम है Finger Cross एक्चली फिल्म का पहले नाम जब काम शुरू हुआ था तो उस फिल्म का नाम था Cross Connection लेकिन इस बीच बात आई हमारे प्रोडूसर की तरफ से कि फिल्म का नाम Finger Cross रखते हैं तो मैंने बहुत चलो ठीक है आईडिया अच्छा है तो Finger Cross है तो ऐसा है आप नाम जाते हैं पर ओर्डिंस को अपिन मैसेज़ देखिए मेरी मेरा पूरा समय जो बीता है मैं मेरी चिंताओं का जो विश्य है वो है नेचर प्रकृति क्योंकि हम आधुनिक्ता के इस अंधे दोड में लगातार हम जिस तरह से बढ़ रहे हैं गगन चुम्बी इमारतें और दोड़ती भागती ट्रकें कारें चमचमाती मोटरसाइकल और उसके पीछे पागल भागते हुए लोग गाओं अपना गाओं जिला जवार छोड़ करके महानगरों की तरफ पलायन करते लोग तो इन सब की केंद्र में जो मैं कारन देखता हूँ वो है नेचर का डिस्ट्रक्शन एक समय था जब गाओं के लोग अपने गाओं में मतलब सेल्ट सफिसेंट हुआ करते थे आत निरभर हुआ करते थे उनके पास अगर अपना पानी है और खेत है तो एक जोड़ी बैल और एक जोड़ी गाय और बच्रों से उनका पूरा साल भर का बहुत बढ़िया गुजारा होता था उनकिसी की जी हजूरी उनको नहीं करनी पड़ती थी लेकिन आज के डेट में यह है कि बच्चा बच्चा है जो खेती बारी से तूट चुका है कट चुका है और शहरों और महानगरों की तरफ पलैन कर रहा है क्योंकि एक नया शुरू हुआ है नया दौर शुरू हुआ है और इस नया दौर में लोग है जो भाग रहा है भटक रहा है और अब जमीन से और जमीन से रिस्ता लोगों का खत्म होता जा रहा है तो ये एक डरावने स्तिती है तो मेरी तो यही कोशिस है कि सिनमा के माध्यम से मैं नेचर के प्रती लगाओ प्रेम जुडाओ जनता के बीच में मैं एक बीज बो पाऊं, बीजार उपन कर पाऊं उनकी सोच में, उनकी विचारों में कि अपने जड़ों से न कटे, अपने गाउं अपने मिट्टी से न कटे अपने कला संस्कृती संसकार से हम न कटे और हम उसको सहेज हैं भारत है जो गाओं का देश माना जाता रहा है तो गाओं में हमारी इस देश की आत्मा गाओं में बसती है तो मैं यही बोलूँगा कि परियावरन को लेकर के सोचें नहीं तो अभी जो रिसेंट टाइम है हम लोगों ने पूरी दुनिया ने जो महसूस किया है इस तरह की भी पत्ती का आना मतलब ऑक्सिजन के लिए जो इस तरह की मारा मारी हुई है इससे बड़ा क्या एक्जामपल होगा तो यह जो भी हम परियावरन को लेकर के जो हमारा जो एक परियावरन को लेकर के जो detachment है वो affect करेगा हमारे शुद्ध पेजल पे पानी पे हवा पे और तीसरा है temperature पे तो इन चीजों को अगर बहुत cool और एक अच्छा atmosphere रखना है तो जंगल और जंगल और पानी का संतुलन जमीन का संतुलन हम लोग को बना के रखना होगा तो सब लोग का दिमाग स्थिर रहेगा ठंडा रहेगा काम अच्छा होता रहेगा जीवन अच्छा चलता रहेगा तो मैं यही कहाना चाहूँगा कि safe nature because there is no planet B हुआ यूँ कि जैसे मेरी फिल्म का विस्था जल जंगल जमीन water forest and land तो water forest and land जब फिल्म बना ली और फिल्म बना करके अलग-अलग festival हो रहा मतलब फिल्म बना ली और फिल्म को मुझे रिलीज करना था तो कई साथियों ने सजिस्ट किया कि direct film को रिलीज नहीं कर सकते बजार है जो demand और supply के concept पे काम करता है तो पहले जनता ये तरफ से जरूरत होगी तुम्हारे फिल्म की तब तो तुम्हारे फिल्म की तरफ लोगों का ध्यान जाएगा तो मेरी फिल्म का विसाई जल जंगल जमीन है और आम जन्म में ये terms जो है ये concept लोग के जिक्र में नहीं है उनके consciousness में नहीं है कि water forest and land जैसे विसाई पर बात की जाए लोगों के बादचीत का विसाई तो mobile phone और cars और अच्छा sofa अच्छी building तो अब उनके दिमाग में water forest and land चर्चे में लाना था तो क्या करें कैसे करें तो film festival क्या करता है भाई तो film festival है जो आपके film को award के थूँ या nomination के थूँ लोगों के बीच में sensible ही चर्चे में लाता है कि नहीं ये जरूरी film है इसलिए तो film है जो festival में move कर रही है चर्चे में आ रही है तो ये point बनाना होता है ये point बनाना होता है मतलब कि आपको media का attention चाहिए तो media का attention चाहिए और मुझे लग रहा था कि media यूही attention क्या देगी है मतलब मैं निर्भर रहूँगा film festival पे तो मुझे लगा कि नहीं मैं cinema बनाने में जब मैं निर्भर नहीं हुआ तो मैं मेरी film के चर्चा में आने के लिए मैं मीडिया पे भी निर्भर नहीं रहूँगा मैं गाउं गाउं जाऊंगा और एक-एक मुहले में जाऊंगा और वहाँ पे जा करके मैं अपने film को चर्चे में लाऊंगा और उसके लिए मैं 2018 में एक बड़ा सा पत्थर ले करके करीब 80-85 किलो का एक पत्थर और वो साधरन पत्थर नहीं था वो एक मूर्तिकार के द्वारा बनाया हुआ इस कल्चर था जो वाटर फॉरेस्ट और लैंड को रिप्रेजेंट करता था इस आइडिया को रिप्रेजेंट करता था तो उस आर्टवर्क को मैंने एक ट्रॉली पे एक रथ मैंने छोटा सा बनाया और उस रथ पे डालके सजा करके सुन्दर उसको गाउं गाउं घूमना मैंने शुरू किया और जहां जहां मैं जाता लोग की बीच में चर्चा होगा कि भाई एक आदमी है जो वातर फॉरेस्ट इन लैंडबतियारा है और एक पत्थर लेकर के घूम रहा है और यहां टीसट पे प्रिंट कर रखा था जल जंगल जमीन हमारा हमारा है वातर फॉरेस्ट इन लैंड और टीसट के पीछे फिल्म का नविえ स्प्रिंग थन्डर और लेकर के घूमते थे और 2 km, 5 km, 10 km पे हर जगह 10 आद्मी, 50 आद्मी, 100 आद्मी, 500 आद्मी, 2000 आद्मी, 5000 आद्मी इस तरह से हम लोग का इंजार करते थे कि भाई धूप में कहा भटक रहे हो, क्या कहना है, क्यों गूम रहे हो तो लोगों के बिच हम अपनी बात रखते थे और basic idea हमने रखा था free water India मतलब इस देश में पानी की खरीद बेच बंद हो यह idea हमने रखा था अब इस idea पे लोगों की तरफ से बात आते थे कि पानी का खरीद बेच बंद हो क्यों तब counter logic हमारा होता था because water, forest and land is the fundamental right तो यह किसी भी जिवजन्तू का जल, जंगल, जमीन किसी भी जिवजन्तू का वो fundamental right है लेकिन यह बजारवाद के इस दौर में इतना गड़मड हो चुका है कि अब तीनों ही चीजे हैं जो आपको पैसे से मिलती हैं तो यह है बड़ी भ्यावा इस्तिती लेकिन आपके consciousness में इस सवाल अभी तक नहीं पहुचा है इस सवाल अगर आपके दिमाए में पहुचता है कि भाई अगर चिडियों को पैसे से अगर पानी पीना हो हाथियों को अगर पैसा दे करके पानी पीना हो हाँ बाग को अगर पैसा दे करके पानी पीना हो तो क्या करेगा वैसे ही अगर यही बात अगर आदमी पे लागो हो जाए तो मतलब यह सोचने वाली बात है यह मतलब साधारन बात है नहीं बहुत भ्यावा इस्तिती है हमारे जनरेशन से पहले के लोगों ने वहाँ पानी के खरीद बेच का कॉंसेट नहीं था हमारे जनरेशन में पानी के खरीद बेच का कॉंसेट आया और अभी का जनरेशन जो हमारे यहां के सामने जन्म ले रहा है वो तो यही जानता है कि अच्छा पानी है जो हमारे फिल्म का यह जो विसे है इस विसे के साथ हम देश भर में हम लोगों ने ठेशारी पद्यात्रा की बहुत बहुत गुमे लाखों लोगों से मिले हजारों सभाएं की और अपने फिल्म को चर्चे में लाया छोटे-छोटे गाउं के हम कम्यूनिटी मीडिया के बीच में हम गये हमारा गांप्र सेनिमें काउओ मंतर पहुचा हुगा है खेर तो हमारी यही कोशिस है कि हम लोगता है कि अगर नेचर ने टिसमें है सब कुछ अगर मिट्टी से बना हुआ यह प्रोड़क्ट हमारे हमारे हमारी हमारी रोजगार का साधन अगर बना है तो इस रोजगार के साधन और संसाधन से हम नेचर को पेबैक करें और लोगों के बीच में महत्पूर्ण बात रखें कि भाई सेव नेचर इस धर्ती को बचाएं संतुलित करें water, forest and land इसके संतुलन को ले करके हम सजग हों अपने बच्चों को सजग करें और इस धर्ती का दिमाग थोड़ा ठंडा रखें यह देश बचेगा यह दुनिया बचेगी यह धर्ती बचेगी तो हमारा आपका अस्तित्त बचेगा तो जाते जाते मैं यह बोलूँगा जै जल जंगल जमीन जै जगत जै दुनिया